यूपी scholarship शैक्षिक सत्र 2020-21 से संबंधित latest news के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उस लिंक पर क्लिक करके आप व्हाट्सएप ग्रुप पर भी आसानी से जुड़ सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे कि आपकी जो छात्रवृत्ति है शैक्षिक सत्र 2020-21 के लिए वो कब से आना स्टार्ट होगी, कौन सी स्टूडेंट्स की scholarship kab ayegi. चलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा जारी किए गए ऑफिशियल नोटिस के आधार पर बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूपी scholarship से संबंधित latest news के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए। आपने स्क्रीन पर देख सकते होंगे ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है, जो कि आप देख सकते हैं 26 अक्टूबर को इस नोटिस को यहाँ पर जारी किया गया था। ये समय सारणी भी इसी में है और कक्षा ग्यारह बारह, इसके साथ साथ जो दसमोत्तर कक्षाएं आपकी होती हैं जैसे कि B A, B S C, B com, M A, M S C, M com, B tech वगैरह जितने भी under graduate course, post graduate courses या फिर डिप्लोमा कोर्सेज, ठीक है, प्रोफेशनल कोर्सेज, मेडिकल कोर्सेज, सभी कोर्सों के लिए नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है। इसमें समय सारणी भी बताई गई है कि आप कब से कब तक आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप अपने फॉर्म में करेक्शन कब कर पाएंगे। इस नोटिस को आप यूपी scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इसके साथ ही इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करेंगे आपकी छात्रवृत्ति रिलीज़ होने के बारे में कि आपकी जो छात्रवृत्ति है वो कब से आपके अकाउंट में आना स्टार्ट हो जाएगी। पहले भी दोस्तों आपकी जो छात्रवृत्ति थी वो दो अक्टूबर को आती थी और छब्बीस जनवरी को आती थी, दो बार आती थी आपकी छात्रवृत्ति। बट इस बार दो अक्टूबर को उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से आपकी जो छात्रवृत्ति है वो कोरोना महामारी के कारण रिलीज़ नहीं की गई। अब यहाँ पर आपकी जो छात्रवृत्ति है इस नोटिस के अकॉर्डिंग हम बात करें तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है पॉइंट नंबर 18 पर, पॉइंट नंबर 18 पर आप देखती है जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डाटा के आधार पर कोषागार के ई पेमेंट के तहत पीएफएमएस से छात्र छात्राओं के बचत बैंक खातों में देख लीजिए। पीएफएमएस से पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम से आप अपनी scholarship का जो स्टेटस है वो भी चेक कर सकते हैं कि हमारे अकाउंट में कितनी छात्रवृत्ति आ रही है और कितनी छात्रवृत्ति नहीं आ रही है। ठीक है, छात्र छात्राओं के बचत बैंक खातों में सीधे धनराशि अंतरित किया जाने या कि आपके अकाउंट में जो scholarship का अमाउंट है वो ट्रांसफ़र किया जाना। उसकी डेट यहाँ पर आप देख लीजिए 25 जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पर डेट बताई गई है। यहाँ पर दूसरी डेट आप देख लीजिए 25 मार्च 2021, यहाँ पर डबल डेट है। डबल डेट का मतलब ये है कि ये जो 25 जनवरी 2021 तक डेट है ये उन स्टूडेंट्स के लिए डेट है। ये scholarship इस डेट तक उन स्टूडेंट्स की scholarship आएगी जिन स्टूडेंट्स ने अपना जो फॉर्म है वो 5 नवंबर तक फिल करके कंप्लीट करके कॉलेजेस में जमा कर दिया। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से scholarship फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट थी वो 5 नवंबर रखी गई थी। तो जो 5 नवंबर तक जिन जिन स्टूडेंट्स ने अपना फॉर्म फिल करके scholarship का अपने कॉलेजेस में सबमिट कर दिया है, उन स्टूडेंट्स की जो छात्रवृत्ति वो 25 जनवरी यानी कि 26 जनवरी से आना स्टार्ट हो जाएगी। समझ गए होंगे आप, चाहे आप किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स हो, अलग अलग क्लास के स्टूडेंट्स अलग अलग कमेंट ना करें। B Ed, M Ed, B T C या फिर बी ए, बी एस सी, ठीक है, सबके लिए एक ही न्यूज है यहाँ पर। इसके साथ हम बात करें उन स्टूडेंट्स के बारे में जो स्टूडेंट्स अपना फॉर्म पाँच नवंबर के बाद में फिल करेंगे। पाँच नवंबर के बाद यूपी scholarship फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो पंद्रह दिसंबर कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, अब आप पंद्रह दिसंबर तक अपना फॉर्म फिल करेंगे। इस डेट के बीच में या फिर पाँच नवंबर के बाद यदि और भी डेट बढ़ती है पंद्रह दिसंबर के बाद, तो वो जितने भी फॉर्म फिल किए जाएंगे उनके लिए जो आपकी scholarship है उसकी डेट यहाँ पर आप देख सकते होंगे पच्चीस मार्च दो हज़ार इक्कीस रखी गई, यानी कि छब्बीस मार्च से आपकी जो छात्रवृत्ति है वो आपके अकाउंट में आना स्टार्ट हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, अब आप समझ गए होंगे कि कौन से स्टूडेंट्स की scholarship kab ayegi. जिन स्टूडेंट्स से पाँच नवंबर तक अपना फॉर्म फिल कर दिया था उनकी scholarship पच्चीस जनवरी यानी कि छब्बीस जनवरी से आएगी, और जिन स्टूडेंट्स ने यहाँ पर पाँच नवंबर के बाद अपना फॉर्म फिल किया या आप फॉर्म फिल करेंगे उनकी जो छात्रवृत्ति है वो पच्चीस मार्च यानी कि नेक्स्ट डे, पच्चीस मार्च के आगे नेक्स्ट डे यानी कि छब्बीस मार्च से आना आपके अकाउंट में स्टार्ट हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, आप इस नोटिस को यूपी scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट से भी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और इसे आसानी से रीड भी कर सकते हैं, क्योंकि इसमें और भी कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं। तो यहाँ पर भी यही चीज़ बताई गई, आप देख सकते होंगे तिथि पाँच नवंबर बीस दो हज़ार बीस तक भरे गए आवेदन पत्रों में से पात्र यानी कि एलिजिबल और सही डाटा वाले छात्रों को दिनांक छब्बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस की निर्धारित तिथि पर कोविड नाइन्टीन की स्थिति के अनुसार शासन के निर्णयोपरांत पूर्व की भांति समारोह आयोजित कर भुगतान किया जाएगा। इसके साथ ही आप देख सकते होंगे यहाँ पर ये और भी कई सारी चीज़ें बताई गई। फिलहाल आप इस नोटिस को यूपी scholarship की वेबसाइट से डाउनलोड करके आसानी से रीड कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। यूपी scholarship से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहेगा। Thank you so much for watching this video.